तो 20 से पच्चीस हजार के सेगमेंट के अंदर iQOO Z9 5G और Nothing Phone 2a के अंदर काफी कंफ्यूजन क्रिएट हो चुका है। Don't worry, बिल्कुल सही वीडियो देख रहे हो। बहुत ही शॉर्ट में एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा कि आपके लिए कौन सा फोन सही रहेगा। पहली बार चैनल पर आए हो तो लाइक करना, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करते हुए जाना। अब वैसे तो बॉक्स कंटेंट की बात करना जरूरी नहीं होता, लेकिन यहाँ पर जरूरी है। Nothing Phone 2a के अंदर आपको चौबीस हजार रुपए देकर बॉक्स में ना तो कवर मिलता है ना ही कोई चार्जर। तो चार्जर आपको अलग से परचेज करना पड़ेगा, जिसके लिए आपको दो से ढाई हजार रुपए और पे करने पड़ेंगे। तो ये चीज आप ध्यान में रखना। लेकिन iQOO Z9 के साथ में आपको चार्जर भी मिलेगा, साथ में कवर भी। अब सीधे मेन डिवाइस पर आ जाते हैं, जहां पर I think सबसे पहले लुक्स और डिजाइन की बात होनी चाहिए। और ये चीज ऐसी है कि किसी को iQOO का डिजाइन पसंद आ सकता है, किसी को नथिंग का डिजाइन पसंद आ सकता है। iQOO काफी सिंपल और क्लीन डिजाइन लेकर आता है, पीछे एक पैटर्न भी फॉलो करता है। वहीं नथिंग के अंदर थोड़ा अलग और एक फ्यूचरिस्टिक डिजाइन आपको देखने को मिलेगा, जो कि लोगों की काफी अटेंशन गेन करता है because of transparent back और ग्लिफ लाइट्स, जो डिवाइस को थोड़ा सा डिफरेंट लुक देती है। बाकी बिल्ड वाइज दोनों में कोई खास डिफरेंस नहीं है, दोनों फोन प्लास्टिक बिल्ड लेकर आते हैं। फर्क सिर्फ इतना है कि iQOO मैट फिनिश लेकर आता है, जल्दी से गंदा नहीं होगा, स्क्रैचेस वगैरह नहीं आते। वहीं नथिंग के अंदर आपको ग्लॉसी बैक दिया है, तो फिंगरप्रिंट्स के निशान और स्क्रैचेस काफी जल्दी पड़ सकते हैं। इन हैंड फील दोनों ही फोन का काफी अच्छा है, 190 ग्राम के आसपास इनका वेट है। नथिंग में ट्रांसपेरेंट बैक की एक्स्ट्रा लेयर होने की वजह से iQOO वाला हल्का सा आपको पतला फील होगा। तो डिजाइन को लेकर आप खुद डिसाइड करना कि आपको कौन सा फोन ज्यादा पसंद है। इसके अलावा दोनों ही फोन में IP54 की रेटिंग है, नॉर्मल वाटर स्प्लैशेस से कोई दिक्कत नहीं होगी। अब आते हैं सीधे इनके डिस्प्ले के ऊपर, जहां दोनों ही फोन में full H D plus one twenty hertz वाला एमोलेड डिस्प्ले दिया है। नथिंग में इक्वल बेजल से, वहीं iQOO के अंदर जो चिन का साइज है वो हल्का सा ज्यादा देखने को मिलेगा, लेकिन डिस्प्ले क्वालिटी दोनों फोन का काफी अच्छा है। कलर्स नथिंग में हल्के से वाइब्रेंट होते हैं, डिटेल्स और शार्पनेस दोनों में ही आपको कमाल के देखने को मिलेंगे। आउटडोर के अंदर यूज करते हो तो iQOO का डिस्प्ले आपको थोड़ा सा ब्राइट फील होगा। बाकी नेटफ्लिक्स के अंदर जो है HDR का सपोर्ट आपको iQOO में मिलता है, बट नथिंग के अंदर नहीं दिया, तो ये चीज आप देख लेना। बाकी सिक्योरिटी के लिए दोनों फोन में आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर दिया है, जो कि काफी अच्छे से काम भी कर रहा है। हैप्टिक्स की बात करूँ तो कहीं ना कहीं नथिंग के हैप्टिक्स ज्यादा बेटर है, साथ ही साथ वाइब्रेशन भी आपको थोड़े से अच्छे फील होंगे। साउंड के लिए दोनों ही फोन ड्यूअल स्टीरियो स्पीकर्स के साथ आते हैं। 3.5 का ऑडियो जैक दोनों में ही नहीं है, लेकिन हाँ लाउडनेस आपको दोनों के अंदर काफी अच्छी देखने को मिलेगी, साथ ही साथ डिटेल्स भी काफी अच्छी है। जो बेस की क्वालिटी वो iQOO Z9 5G में स्लाइटली बेटर है। लेकिन सॉफ्टवेयर में कौन सा फोन ज्यादा अच्छा है, तो दोनों phone out of the box Android 14 लेकर आते हैं। नथिंग में एकदम क्लीन सॉफ्टवेयर है, कोई फालतू के एड्स नहीं, कोई ब्लॉटवेयर्स नहीं। वही iQOO के अंदर आपको ब्लॉटवेयर्स और एड भर भर के देखने को मिलेंगे, जिनको शुरुआत में आपको अनइंस्टॉल करना पड़ेगा और फालतू रिकमेंडेशन वगैरह को भी बंद करना पड़ेगा। लेकिन अपडेट्स के अंदर नथिंग में तीन साल के ओएस अपडेट और चार साल के सिक्योरिटी अपडेट आपको मिलेंगे। वही iQOO के अंदर आपको दो साल के ओएस अपडेट और तीन साल के सिक्योरिटी अपडेट मिलेंगे। कस्टमाइजेशन दोनों यूआई में आपको देखने को मिलेगा। iQOO में थोड़ा सा ज्यादा देखने को मिलता है। ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का ऑप्शन दोनों ही फोन के अंदर दिया गया है। नथिंग में ग्लिफ इंटरफेस के लिए अलग से कस्टमाइजेशन भी आपको मिल जाते हैं, जो कि थोड़ा सा कूल लगते हैं। साइलेंट कॉल रिकॉर्डिंग आप iQOO के अंदर कर सकते हो, लेकिन नथिंग में गूगल डायलर होने की वजह से ऑफिशियल पॉसिबल नहीं है। एक और चीज कॉल के टाइम मैंने नोटिस करी, नथिंग के अंदर फिजिकल प्रॉक्सिमिटी सेंसर दिया है और iQOO के अंदर मोशन बेस है, तो इतना एक्यूरेट नहीं है जितना आपको नथिंग के अंदर देखने को मिलता है। अब आते हैं सीधे परफॉर्मेंस वाले पार्ट पे, जो कि काफी ज्यादा कंफ्यूजिंग है। दोनों फोन में आपको मीडियाटेक का प्रोसेसर मिलता है और सेम प्रोसेसर है। मीडियाटेक का सेवन थाउजेंड two hundred processor है। दोनों device L P D D R four X RAM और U F S two point two के स्टोरेज को सपोर्ट करते हैं। नथिंग वालों ने इस प्रोसेसर को अलग से प्रो नाम दिया है क्योंकि इनका कहना है कि इन्होंने डिवाइस के चिपसेट को थोड़ा अपने अकॉर्डिंग ट्यून किया है और उसी की वजह से शायद ये उतना अच्छे से ऑप्टिमाइज नहीं हो पाया। अनटू टू स्कोर अगर आप देखोगे तो सेम प्रोसेसर होने के बावजूद नथिंग के स्कोर कम निकल कर आते हैं। अब इसका डे टू डे टास्क में तो कोई खास फर्क नहीं दिखेगा, ऐप ओपनिंग काफी फास्ट हो रही है, नथिंग ऐप्स को थोड़ा सा जल्दी ओपन कर देता है, बट इतना कोई खास डिफरेंस नहीं है। लेकिन जब आप गेमिंग करोगे तो आपको काफी बड़ा डिफरेंस देखने को मिलेगा। बीजीएमआई की अगर मैं बात करूँ तो वहां पर आईकू बहुत ही कंसिस्टेंट एफपीएस मेंटेन करता है, साथ ही साथ कांस्टेंट गेमिंग आप वहां पर कर सकते हो। वहीं नथिंग के अंदर आपको बहुत से फ्रेम ड्रॉप्स देखने को मिलेंगे और गेम प्ले उतना स्टेबल भी नहीं था। तो गेमिंग के हिसाब से अगर आप फोन देख रहे हो तो मैं बोलूंगा कि आईकू यहाँ पर बेटर है। बाकी ओवरऑल परफॉर्मेंस में दोनों फोन काफी अच्छा परफॉर्म करते हैं। बैटरी की बात करें तो दोनों फोन पांच हजार एम एच की बैटरी लेकर आते हैं। आईकू में 44 वोट की फास्ट चार्जिंग है और नथिंग में 45 वोट की, लेकिन जो डिफरेंस आपको मिलेगा वो मिलेगा इनके चार्जर में। आईकू के अंदर चार्जर आपको बॉक्स के अंदर ही मिल जाएगा, लेकिन नथिंग में आपको अलग से परचेज करना पड़ेगा, तो दो से ढाई हजार रुपये आपको और पे करने पड़ेंगे, तो ये चीज आप ध्यान में रखना। नेटवर्क में दोनों फोन काफी अच्छे हैं, दोनों फोन 5G को सपोर्ट करते हैं। नथिंग में तेरह 5G की बैंड है और आईकू के अंदर आठ 5G की बैंड मिलते हैं, लेकिन 5G प्लस नथिंग ने कांस्टेंट मेंटेन करके रखा है, वहीं आईकू में मुझे देखने को नहीं मिला। बाकी 5G की स्पीड दोनों ही फोन में काफी सिमिलर थी। इसके अलावा दोनों ही फोन के अंदर डुअल माइक देखने को मिलता है। सिम स्लॉट आईकू में हाइब्रिड है और नथिंग में सिर्फ डुअल सिम कार्ड यूज कर सकते हो, तो स्टोरेज आप अपने अकॉर्डिंग डिसाइड कर लेना। अब बात करते हैं फोन के कैमराज के, लेकिन उससे पहले कहीं पर भी आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को एक लाइक कर देना, साथ ही साथ एक अच्छा सा कमेंट कर दो ताकि वीडियो ज्यादा लोगों तक पहुंच सके। सो दोनों फोन में जो मेन कैमरा है वो 50 मेगापिक्सल का है, बट नथिंग में 50 मेगापिक्सल का अलग से अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस भी दिया है, तो नथिंग के पास अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस के साथ में एक प्लस पॉइंट है। नथिंग के फोन में शटर स्पीड यहाँ पर थोड़ा सा स्लो है और फोटोज में कैमरा प्रोसेसिंग में भी थोड़ा सा टाइम लेता है। दिन में अगर आप फोटोज लेते हो तो दोनों फोन्स के कैमरा में डिटेल्स आपको काफी सिमिलर से देखने को मिलेंगे। नथिंग के फोटो में स्लाइटली कॉन्ट्रास्ट पड़ा हुआ नजर आएगा। जो डिफरेंस आपको मिलेगा वो मिलेगा इनके कलर्स के अंदर। नथिंग के जो फोटोज होते हैं वहां पर कलर थोड़े से वाइब्रेंट होते हैं और आईकू के अंदर क्लोज टू नेचुरल होते हैं। स्किन टोन्स की बात करें तो दोनों फोन में काफी हद तक सिमिलर से देखने को मिलेंगे। लाइट कंट्रोल और एचडीआर वैसे तो दोनों फोन में काफी अच्छे हैं। आईकू के अंदर मुझे थोड़ा सा बेटर लगा, लाइक हार्श लाइट के अंदर या फिर बिहाइंड द लाइट वाले सिनेरियोज में नथिंग काफी बार फोटोज को एक्सपोज कर देता है, जिससे कलर इनकंसिस्टेंट हो जाते हैं, साथ ही साथ डिटेल्स भी कम हो जाते हैं। लेकिन वहीं आईकू के अंदर ऐसा कुछ नहीं है, बट आईकू में एक और दिक्कत है कि वहां पर फोकसिंग को लेकर थोड़ा सा इशू है। काफी बार ऐसा होता है कि मेन सब्जेक्ट को फोटोज के अंदर ब्लर कर देता है, तो मेन कैमरा में लाइट कंट्रोल के ऊपर नथिंग को थोड़ा काम करने की जरूरत है और फोकसिंग के ऊपर आईकू को। रही बात पोर्ट्रेट शॉट की, तो दोनों फोन में काफी अच्छे आते हैं, साथ ही साथ टू एक्स पर काफी अच्छे पोर्ट्रेट शॉट्स आप ले सकते हो। इसके साथ ही लो लाइट या फिर नाइट के अंदर दोनों फोन के कैमरा में जो डिटेल्स होते हैं वो आपको सिमिलर से ही देखने को मिलेंगे। कलर और स्किन टोन्स को दोनों ही कैमरा के सेंसर ने काफी अच्छे से बैलेंस किया, बट कहीं ना कहीं आईकू के फोटोज थोड़े से शार्प होते हैं और लाइट कंट्रोल भी आईकू का थोड़ा सा ज्यादा अच्छा है।
एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर बैकग्राउंड के अंदर आप लाइट को देखो, उनको iQOO के कैमरा ने काफी अच्छे से कंट्रोल किया है। वहीं नथिंग में लाइट्स में फ्लेयर काफी आते हैं। नथिंग में 50 मेगापिक्सल का अलग से अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस भी दिया है, वहां से फोटोज काफी अच्छे निकल कर आते हैं, डिटेल्स भी वहां पर अच्छे होते हैं और जो लाइट कंट्रोल है, जो कलर है, वो भी काफी सही है। वैसे जो भी फोटो मैं आपको दिखा रहा हूँ सारे मैंने गूगल ड्राइव के अंदर सेव कर दिए, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप खुद जाकर चेकआउट कर सकते हो कि आपको कौन से फोन के कैमरा किस तरह का देखने को मिलता है। वीडियोस की बात करें तो दोनों फोन के रेयर कैमरा से फोर के थर्टी एफपीएस तक के वीडियोस आप बना सकते हो। क्वालिटी दोनों ने काफी अच्छे से मेंटेन की है, साथ ही साथ स्टेबिलिटी भी आपको दोनों फोन के अंदर अच्छी देखने को मिलेगी। अब सेल्फी कैमरा में नथिंग में 32 मेगापिक्सल का सेल्फी है और iQOO में 16 मेगापिक्सल का, लेकिन 32 मेगापिक्सल का कैमरा होने की वजह से जो नथिंग वाला है वहां पर डिटेल्स आपको थोड़े से ज्यादा देखने को मिलते हैं। साथ ही साथ कलर की बात करूँ या फिर स्किन टोन्स की, वो भी आप देखोगे तो आपको नथिंग में थोड़े से ज़्यादा कंसिस्टेंट देखने को मिलेंगे। वहीं iQOO के अंदर आपको 16 मेगापिक्सल के अकॉर्डिंग अच्छे देखने को मिलते हैं, लेकिन अगर दोनों फोन को कंपेयर किया जाए तो फिर यहाँ पर नथिंग के फोटोज आपको डेफिनेटली थोड़े से ज़्यादा पसंद आएंगे। लेकिन अगर रात की बात आती है तो iQOO Z9 5G का जो सेल्फी कैमरा है वो यहाँ पर ज़्यादा बेटर परफॉर्म करता हुआ नजर आएगा। फोटोज ब्राइट भी होते हैं, साथ ही साथ शार्प भी होते हैं, स्किन टोन्स, कलर सब कुछ काफी अच्छा है। लाइट कंट्रोल भी मुझे यहाँ पर काफी सही लगा। वही नथिंग वाला लाइट को उतना अच्छे से कंट्रोल नहीं कर पाता, स्किन टोन थोड़े से डार्क होते हैं, साथ ही साथ नॉइज भी थोड़ा सा ज्यादा देखने को मिलता है। बाकी वीडियोस की बात करें तो दोनों ही फोन में टेन एटी थर्टी एफपीएस तक की वीडियोस बनाने का ऑप्शन आपको मिलेगा। चाहे डिटेल्स की बात करो, चाहे कलर्स की बात करो या फिर इसके लाइट कंट्रोल की, सब कुछ जो है वो आपको नथिंग के फोन में ज्यादा बेटर देखने को मिलेगा। साथ ही साथ नथिंग का जो फुटेज है वो ज्यादा स्टेबल देखने को मिलेगा। अब सबसे लास्ट में सवाल आता है कि कौन सा फोन लेना चाहिए, तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा प्राइसिंग के ऊपर फोकस करना चाहूंगा कि iQOO वाला आपको बीस हजार के आसपास देखने को मिलता है और नथिंग वाला जो है वो आपको चौबीस हजार के आसपास देखने को मिलता है। अब देखा जाए तो दोनों फोन में काफी सिमिलरिटीज है, लाइक परफॉर्मेंस सेम है, डिस्प्ले सेम है, बैटरी एकदम सेम है। इसके अलावा सेल्फी कैमरा के अंदर जो है नथिंग के अंदर थोड़ा सा प्लस पॉइंट है और डिजाइन और लुक इसका थोड़ा अच्छा है, सॉफ्टवेयर क्लीन है, एक अपडेट आपको ज्यादा देखने को मिलेगा, लेकिन वहीं पे आपको चार हजार रुपये ज्यादा भी देने पड़ते हैं और साथ में जो चार्जर है वो आपको अलग से दो ढाई हजार रुपये देकर परचेज करना पड़ेगा, तो ये चीज आपको ध्यान में रखनी है। वहीं iQOO में बीस हजार रुपये से कम के अंदर ये सारी चीजें आपको एक्सपीरियंस करने को मिल जाती है। तो बजट और इन पॉइंट के बेसिस पर आप डिसाइड कर सकते हो कि आपको इस फोन के साथ में जाना है या फिर इस फोन के। नथिंग का और iQOO का दोनों का डिटेल रिव्यू चैनल के ऊपर कर रखा है, जाकर चेकआउट कर सकते हो। वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक कर देना, साथ ही साथ सब्सक्राइब करते हुए जाना। मैं मिलता हूँ किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।